दोस्तों हम मेंसे काफी लोग पानी को इतना साधरन समझते हैं, हमें ऐसा लगता है कि हम जब चाहे जैसे चाहे और जितनी मातर में पानी पी सकते हैं, लेकिन हमारा ऐसा सोचना बिलकुली गलत है, क्योंकि पानी देखने में जितना साधरन लगता है, ये हमारे सरीर के सभी अंगों को ठीक तरह से काम करने और सरीर में बनने वाले जहरेले परदार्थों को बाहर निकालने के लिए उतना ही जरूरी होता है पेट से लेकर तो अच्छा तक एवं वजन बढ़ाने से लेकर वजन घटाने तक पान ये एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है इसलिए पानी की मातरा इसके पीने का सही समय और पानी को किस तरह पीने से इसके क्या-क्या फायदे और क्या-क्या नुपसान होते हैं अगर इसके बारे में जानकारी ना हो तो व्यक्ति चाहे जितनी से भी अच्छी चीज क्यों ना खाले उसका सही फायदा उसके सरीर को मिल ही नहीं पाता, जिसकी वज़े से सरीर को बहुत सी प्रोगलम फेश करने पड़ती है, जैसे कि एपचन, कबज, गयास, लीवर की कमी, रोग परते रोग धक्चमता की कमी, सुस्तियाना, गुर्दे की पत्री, दाज खुचली, इसकी इनलर जोडों में दर्द होना, सरदर्द, सरीर पर अंचाही चर्बी का जमना और चक्कर आना, और वजन गटाने या फिर बढ़ाने में दिक्कत आना, और रातों को नींद ना आना, बालों को जड़ना जैसे कहें बीमारी सिर्फ पानी को गलत मातर में और गलित तरीगे से पीन होता है, एक दिन में कम से कम कितना और जादे से जादे कितना पानी पिया जा सकता है, किस तरह से पानी पीने से सरीर की सभी बीमारी को दूर किया जा सकता है, और पानी पीते वक्त कौन कौन सी बातों को आपको ध्यान रखन है, नमबर एक, सबसे ज़्यादा खत्रा रहता सेथ हैं आपकी किड़नी पर जब आप खड़े होकर पानी पिते हैं तो वह हैं पानी ब닌 फेल नगा हुए ही सीदा के लौके टेनल तक पहुँ जाता है। आप क्योंकि पानी ठीक से बिल्टर नहीं हो पाता तो इसकी वज़े से आपकी किड्नी पर ज्यादा प्रेजर पड़ता है और किड्नी डेमेज होने ये फेल होने के चांसे बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं और नमबर दो ये चीज आपने खुद भी एक्सपिरियंस की होगी कहीं से सोना होगा कि पानी हमारे सरे लिए जरूरी है और फिर पानी पर ऐसे टूट पड़ते हैं कि जैसे आप जनम जनम के प्यासे हो दोस्तों आपको कभी ऐसा नहीं करना चाहिए हाँ ये बास सही है कि हम ऩौपेंज हो सकती मिखने पामी देंज हो सकती है नोर्मली एक इंसान चाहिए ये जह hade पानी पहने हो estado हकी नंबर तीन में हरके करी होगी अप जाएग घर में हो या फिर ओपिस में काम कर रहे हो खेल रहे हो या फिर कुछ भी कर रहे हो जब आपको प्यास लगती होगी तब एक गिलास पानी सिर्फ और सिर्प funded में पी जाते होगी इतना ही नहीं पड़े लिखे लोग भी ये गल्टी और देते है प्यास लगी बोटल उठाई और सारा पानी घुटखुट क सबसे पह yılी बार पानी को धीरे स्वयप करके पिए वडी Really time इससे हमारी बोडी पानी को जलद से डिश्ट कर लेती है और नंवर चार अब जारव इडियोर आप को ठोड़ा ध्यान से Economics कुद्रत कने हमारी बोडी के इस आप से ही चलती है इसलिए हमारे सरीर ही वैसे ही react करता है जब हमें भूग लागती है तो हमारी भीडिक खाना पचाने के लिए हरящ, चुजुन है पाचन अगय पाचन रस बनाना सुरू कर देते है ऑफें पानी के पिर ले और पेट बड़ा होने लगता है तो खाना खाने के तुरंद बात पानी ना पिए हां आप कुल्ला जरूर कर सकते हैं या फिर आप एक आध घूट पानी पी सकते हैं और आज कर लोग अपने घरों में पानी को फिल्टर करने के लिए वाटर प्यूरीफायर के इस्तिमाल करते थे आयुवेर्द के हिसाब से और कुछ साइंस के हिसाब से रिसर्च में यह पाया गया है कि अगर पानी को तामे के बरतन में रखा जाए तो इसमें सभी प्रकार के बैक्टरिये खतम हो जाते हैं जो कि काफी सारी बीमारियों से छुटकारा दिलाते हैं बड़ क्या आपक के मटके का पानी पीना चाहिए इसके फायदा आपको जब देखने को मिलेगे जब आप मटके का पानी पीना स्टार्ट कर दोगे आई होप आपके वीडियो पसंद आए होगी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लैक करे और हो सके तो हमारे चैनल को सस्क्राब भी करे ध अगने लार